दोस्तों, आने वाले विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को पश्चिम बंगाल से एक बहुत बड़ा झटका लगा है। आपको बता देना चाहते हैं, आप लोगों ने देखा ही होगा, कुछ दिनों पहले पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी ने TMC के बहुत सारे ऐसे पार्षद या एमएलए को तोड़ करके अपनी पार्टी में शामिल किया है, जो कि तृणमूल कांग्रेस के लिए काफी बड़ा झटका माना जा रहा है। लेकिन ऐसे में तृणमूल कांग्रेस यानी कि TMC ने एक बार फिर से वापसी कर ली है और बीजेपी को बहुत बड़ा झटका दिया है। वो क्या दिया है मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप चाहते हैं हमारे देश में स्पष्ट चुनाव हो और स्पष्ट पॉलिटिक्स हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों, आपको बताना चाहते हैं तृणमूल कांग्रेस ने नौहाटी नगर पालिका पर एक बार फिर अपना नियंत्रण कर लिया है। इससे पहले यह क्षेत्र भाजपा के नियंत्रण में था और यहां पे भाजपा ने तृणमूल कांग्रेस के नेताओं को तोड़ करके अपनी पार्टी में शामिल किया था, जो कि तृणमूल कांग्रेस यानी कि TMC ने एक बार फिर से वापसी करते हुए भाजपा के मुंह से ये सारे नेताओं को छीन लिया और अपनी पार्टी में फिर से यानी कि वापस ले लिया है। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बाद भगवा पार्टी में शामिल हुए ज्यादातर पार्षदों की सत्तारूढ़ पार्टी में लौटने के बाद यह संभव हो सका है। यानी कि लगातार जो TMC के नेता भाजपा के पक्ष में गए थे, भाजपा पार्टी में शामिल हुए, तो वो लगातार अब फिर से TMC में जाना शुरू हो चुका है उनका। वहीं आपको बता देना चाहते हैं, तृणमूल के वरिष्ठ नेता एवं मंत्री फरहाद फही हाकिम ने कहा कि इसी के साथ TMC ने सभी छह स्थानीय निकायों पर अपना नियंत्रण पा लिया है, जिन्हें भाजपा ने आम चुनाव के बाद अपने हिस्से में कर लिया था और भगवा पार्टी के पास महज भाटपारा नगर पालिका रह गई है। इसके सिवा जितनी भी नगर पालिका थी सारी की सारी TMC के पास चली गई है। यह बहुत बड़ी खबर है। वहीं भाजपा ने दावा किया कि TMC ने पार्षदों को लौटने पर मजबूर करने के लिए राजनीतिक एवं प्रशासनिक दबाव बनाया है। नॉर्थ 24 परगना जिले के नौहाटी नगरपालिका के 31 पार्षदों में से 18 भाजपा में शामिल हो गए थे, जिससे नियंत्रण भाजपा के पास आ गया था। 18 पार्षदों में से 10 फिर से TMC में शामिल हो गए हैं और आरोप लगाया कि उन्हें बंदूक की नोक पर भगवा खेमे में शामिल किया गया था। इन 10 पार्षदों की वापसी के साथ ही नगरपालिका में TMC की संख्या 23 हो गई है, जो कि TMC के लिए अच्छे संकेत हैं। वहीं भाजपा को बहुत बड़ा झटका लगा है पश्चिम बंगाल से। दोस्तों, इस पे अगर आप अपनी कोई प्रतिक्रिया देना चाहते हैं प्लीज दे सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।